तो दोस्तों आज का अपना जो टॉपिक है वो है ऑक्सीजन चक्र, और ये I guess 9th 10th के जो भी टॉपिक हैं उनमें आखिरी हमारा जैव रासायनिक चक्र ले रहे हैं अभी अपन। और अगर कोई और चक्र की रिक्वायरमेंट आपको लगती है कि और भी मैं पढ़ाऊँ आपको, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख कर के नीचे ज़रूर बता दीजिए, ताकि मैं फिर उस पर और वीडियो बना दूंगा। तो देखो सबसे पहले हमेशा की तरह कि यार अपन समझे तो सही कि ऑक्सीजन का महत्व क्या होता है। भाई इंपॉर्टेंस समझ में आएगा तो ही तो समझेगा यार इसका चक्र क्यों पढ़ रहे हैं, क्योंकि जैसे मैं आपको पहले बता चुका हूँ, हमने सोडियम का चक्र तो नहीं पढ़ा, हम मैग्नीशियम का चक्र तो नहीं पढ़ते, या ऐसे बहुत सारे तत्व हैं जिनका चक्र हम नहीं पढ़ते, हाइड्रोजन का चक्र भी हम नहीं पढ़ते। तो अब सबसे पहले कि यार ऑक्सीजन देखो पृथ्वी पर मुक्त अवस्था में मिलता है, O2 gas है, कितनी है हमारे वायुमंडल में, लगभग 21%। फिर उसके अलावा कह रहे हैं बद्धावस्था में भी मिलता है, बद्ध है मतलब इसने क्या यौगिक बना रखे हैं खूब सारे, तो कौन से यौगिक, धातुओं और अधातुओं के ऑक्साइड। तो देखो धातुओं के ऑक्साइड का मतलब हो गया जैसे मैग्नीशियम ऑक्साइड, सोडियम ऑक्साइड, मतलब एक धातु के साथ में ऑक्सीजन जुड़ी हुई हो, धातुओं के ऑक्साइड। अधातुओं के ऑक्साइड फेमस एग्जाम्पल है अपना, कार्बन डाइऑक्साइड हो गया है ना, सल्फर के ऑक्साइड्स हो गए, नाइट्रोजन के ऑक्साइड्स हो गए, ये सारे के सारे अधातुओं के ऑक्साइड। कह रहा है कार्बोनेट, तो सी ओ थ्री टू माइनस जो अपन वो उसमें भी देखे थे पिछले कार्बन चक्र में भी, है ना, तो वो कार्बोनेट हो गया। सल्फेट है एस ओ फोर, है ना, या जो सल्फर के साथ में है वो सल्फेट हो गए। या नाइट्रेट या नाइट्राइट कौन हो गए, नाइट्रोजन के साथ में अगर एन ओ टू है कुछ चार्ज है उस पर, या एन ओ थ्री कुछ माइनस में चार्ज है उसके ऊपर, तो इस तरह से आदि खनिजों में भी पाया जाती है। मतलब ये क्या खनिज कौन से हैं जो हमें पृथ्वी की जो ऊपरी सतह है उससे हम निकालते हैं, तो उन खनिजों में भी अपने को मिलती है। इसके अलावा ये हमें कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, नाभिकीय अम्ल, नाभिकीय अम्ल का मतलब क्या है, डीएनए आरएनए, है ना, और इसके अलावा प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट इनमें भी मिलता है ऑक्सीजन अपने को। उसके अलावा वसा में भी फैट जो होता है ना भैया, फैट, इसमें भी हमारा ऑक्सीजन है ही है। तो मतलब कुल मिला के यार बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है देखो ऑक्सीजन। अब हमने कहा कि ये भी एक क्या है, जैव रासायनिक चक्र है ऑक्सीजन का जो हम पढ़ रहे हैं। फिर सवाल कि ये इसकी परिभाषा फिर कैसे देंगे, तो हम बोल देंगे देखो भैया कि ऑक्सीजन चक्र जो है वो एक जैव रासायनिक चक्र है जिसमें जो ऑक्सीजन है वो हमारे कौन से कौन से मंडल है, बोला वायुमंडल, पृथ्वी का स्थल मंडल और जल मंडल, इन सब में से होते हुए जैविक जिंदा और अजैविक घटकों में से होते हुए एक चक्र पूरा करती है भैया। तो इसको, इस चक्र को हमने नाम दे दिया ऑक्सीजन चक्र, सरल सी बात है। फिर उसके बाद हमने कह दिया कि ऑक्सीजन चक्र व कार्बन चक्र आपस में जुड़े हुए हैं, अर्थात साथ साथ चलते हैं। ये एक और इंटरेस्टिंग बात है। देखो अब कार्बन चक्र को ही क्यों बोला हमने यहाँ पे, हम बोलने को तो हम जल चक्र भी कह सकते थे, क्योंकि देखो एच टू ओ में भी तो ऑक्सीजन तो है ना, और कार्बन चक्र भी देखें अगर हम तो वहां जो कार्बोनेट बन रहे हैं, जो सी ओ टू बन रही है, तो ऑक्सीजन साथ साथ में चल रही है। तो देखो जल चक्र हमने इसलिए नहीं बोला क्योंकि जो H2O में, जो जल में जो ऑक्सीजन है वो उससे अलग नहीं होती यार आसानी से। मतलब ऐसा नहीं है कि वो अलग होता रहता है फिर जुड़ जाता है फिर अलग हो जाता है, फिर वो पानी का पानी रहता है। जल चक्र जब हम पढ़ रहे थे तो वो वाष्पावस्था में भी जल ही था, है ना, गैस की अवस्था में, और जमा जम गया था तो भी वो H2O ही था, और अगर वो लिक्विड है तो भी वो H2O ही है, पृथ्वी के अंदर है तो भी H2O है, और कहीं पर भी है तो भी H2O ही है। लेकिन यहाँ कार्बन के साथ क्या है कि कार्बन ऑक्सीजन के साथ जुड़ता है फिर टूट जाता है, फिर जुड़ता है फिर टूट जाता है, तो ये एक चक्र चलता रहता है। तो इसीलिए हम कह रहे हैं कि कार्बन और ऑक्सीजन चक्र जो है वो साथ साथ में चलता है। हमने कहा ठीक है, तो देखो तीन हमारे पास मुख्य प्रक्रियाएँ हैं, ऐसे प्रोसेसेस हैं, प्रक्रम हैं हमारे पास में, जिनमें ऑक्सीजन यूज में आती है, ऑक्सीजन खपत होती है। देखो तो पहला है जो सबसे इंपॉर्टेंट हमें पता है, श्वसन। श्वसन हम पढ़ चुके हैं। श्वसन क्या है? वायवीय जीव। हम यहाँ पर कौन से जीवों की बात कर रहे हैं? वायवीय श्वसन जो करते हैं। वायवीय श्वसन मतलब उनको ऑक्सीजन चाहिए श्वसन करने के लिए। तो कह रहा है वो O2 की सहायता से श्वसन करते हैं, तो उससे क्या बनाते हैं? ऊर्जा बनाते हैं, और साथ साथ में क्या रिलीज करते हैं? CO2 release कर देते हैं, CO2 बाहर निकाल देते हैं वायुमंडल में। तो श्वसन में खर्च होती है ऑक्सीजन पहला। दूसरा कह रहा है दहन जो है ये भी बहुत ही खास है। तो दहन में देखना हाइड्रोकार्बन होते हैं। देखो पेपर है अपना, है ना, उसको जला रहे हैं अपन, या लकड़ी जला रहे हैं अपन, या कोयला जला रहे हैं अपन, या ऐसी चीजें अपन जला रहे हैं, तो ये सब क्या है? हाइड्रोकार्बन है। और वो देखो उदाहरण भी दिया ही अपन ने यहाँ पर सर। तो इनको जलाने के लिए O2 चाहिए, ऑक्सीजन चाहिए। बिना ऑक्सीजन के कोई चीज नहीं जलती। बहुत सरल सी बात है। एक अगर हम क्या करें, मान लो, जैसे मान लो मेरे पास थिनर की बॉटल है, तो ये थिनर ले अपन, तो थिनर में अगर मैं क्या करूं, भरी हुई बॉटल है थिनर की मान लो, और उसमें मैं जलती हुई माचिस की तिली डाल दूं, या घास तेल है जिसको मिट्टी का तेल बोलते हैं ना, या मिट्टी का तेल है उसमें अगर हम ऐसा करें, या पेट्रोल की भरी हुई बॉटल है और उसमें हम ऐसा करें, तो दोस्तों इंटरेस्टिंग बात पता है क्या है, उसमें आग नहीं लगेगी। क्या? क्यों? क्योंकि उसके जलने के लिए पर्याप्त ऑक्सीजन नहीं है उस बॉटल के अंदर, क्योंकि बॉटल पूरी तो उससे भरी हुई है ना, लिक्विड से भरी हुई है, तो वो जलेगी नहीं। तो कहने का मतलब क्या है कि ये सारी चीजें जलेंगी किसके कारण? ऑक्सीजन के कारण। और जलने के बाद क्या होगा, वायुमंडल में एक तो CO2 दे देंगी वो, और दूसरा जिसके कारण हमने जलाया था, भाई जिसके उद्देश्य से जलाया था कि ऊर्जा मिल जाए हमको, प्रकाश के रूप में या हीट के रूप में या ऊष्मा के रूप में हमें ऊर्जा उसमें से मिल जाती है। तो दूसरा था दहन। अब तीसरा है हमारे पास नाइट्रोजन के ऑक्साइड बनाने में। अब ये भी क्यों बोला हमने, हम नाइट्रोजन चक्र जब पढ़े थे तो वहां हमने देखा था कि ऑक्सीजन जो है उससे जुड़ जाता था नाइट्रोजन, नाइट्रेट बना लेता था, फिर अलग हो जाता था। तो यहाँ पे भी वही चीज कह रहा है, वो जुड़ता है फिर वापस अलग हो जाता है। तो इसलिए ये तीन प्रोसेस। अब इसके बाद क्या है कि अच्छा ये तो हो गया कि ऑक्सीजन गई, वापस कैसे आएगी वायुमंडल में, तो उसके लिए हमारे पास दो प्रक्रम है, या ऐसा बोल सकते हैं कि एक मुख्य है इनमें से प्रक्रिया दूसरी जो है वो फिर भी कम होती है। तो सबसे जो इंपॉर्टेंट है ना ऑक्सीजन को पुनः वायुमंडल में लाने के लिए, वो है प्रकाश संश्लेषण। देखो प्रकाश संश्लेषण हम बचपन से पढ़ चुके हैं, सारे हरे पादप प्रकाश संश्लेषण करते हैं और उसके अलावा बहुत सारे बैक्टीरिया जो हैं वो भी प्रकाश संश्लेषण करते हैं और साथ ही साथ बहुत सारे प्रोटिस्ट भी जो हैं, जो दूसरे किंगडम के हैं, जो दूसरे जगत के जीव हैं, वो भी क्या करते हैं, प्रकाश संश्लेषण करते हैं। तो ये सारे के सारे प्रकाश की उपस्थिति में CO2 लेते हैं और क्या लेते हैं दोस्तों, पानी लेते हैं और उससे क्या बनाते हैं, कार्बोहाइड्रेट्स। हम पढ़ चुके हैं कार्ब्स बनाते हैं या कार्बोहाइड्रेट्स। बोला कार्बोहाइड्रेट्स क्या, बोला ग्लूकोज, है ना, ये सारी चीजें जिसमें कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, खूब सारी चीजें हैं, ये बनाते हैं। और साथ ही साथ में दोस्तों ये बनाते हैं ऑक्सीजन, और वो ऑक्सीजन जो है वातावरण को वापस दे देते हैं। तो ये सबसे मुख्य प्रक्रिया है जिससे CO2 वापस वायुमंडल में आ रही है। अब अगर हम पेड़ काटते जाएँगे, काटते जाएँगे, काटते ही जाएँगे तो खर्च तो उतनी हो ही रही है ऑक्सीजन, लेकिन वापस तो नहीं आ रही ना, तो ये गड़बड़ हो जाएगी, समझ रहे हो। तो उसके बाद दूसरा है हमारे पास अपघटन। तो अपघटन दोस्तों क्या है कि पृथ्वी पर मृत पादप व जीवों का क्षय होता है। समझना इस बात को, कह रहे हैं कि जब पृथ्वी पर मृत पादपों व जीवों का क्षय होता है, जैसे मान लो अपने पेड़ वेड़ मर गए, जानवर वानवर मर के गिर गए पृथ्वी पे, तो पृथ्वी के सतह पर ही क्या होंगे, फफूंद वगैरह आ जाती है ना, फंगस है ना, ये ये सारी चीज़ें। और उसके अलावा बहुत सारे सूक्ष्म जीव हैं, या उसके अलावा सूरज की रोशनी से, या उसके अलावा पानी से, इन सब के कारण क्या होने लग जाता है, उसका क्षय हो जाना, टूटना लग जाती है वो सारी चीज़ें। तो उससे वापस से मृदा में, मिट्टी में और वायु में बहुत सारे जो यौगिक हैं, जो तत्व हैं, वो आ जाते हैं। जैसे कि क्या मान लो पानी है उसके अंदर, जानवर के अंदर, तो वो बाहर आ जाएगा, मिट्टी में आ जाएगा। या मान लो उसके अंदर ऑक्सीजन या CO2 फंसी पड़ी है तो वो वापस निकल जाएगी। या मान लो कोई भी और अगर गैस या कुछ भी है तो वो धीरे धीरे वापस से प्रकृति में घुलने मिलने लग जाएगा। देखो इसके अलावा भी आपके दिमाग में होगा कि यार ऑक्सीजन तो और भी चीज़ों में ऐसे हम देखते हैं, तो यहाँ जैसे हमने कार्बोनेट का नहीं पढ़ा या दूसरी चीज़ें, या यहाँ पर भी हमने और भी छोटे मोटे प्रक्रियाएं हो सकती थी जिससे ऑक्सीजन वापस आती है, लेकिन हम यहाँ पर वो पढ़ रहे हैं जो मेजर रोल प्ले कर रहे हैं, जो बड़ा जिनका रोल है इस चीज़ में। तो दोस्तों अब ये फटाफट से मैं हट रहा हूँ, आप लिख लो, फिर अपन इसको ड्रॉ करना देख लेते हैं। तो दोस्तों बहुत सिंपल ही बना रहे हैं अपन कि ये कह रहे हैं वायुमंडल में ऑक्सीजन है, तो इससे देखो क्या होगा कि सबसे पहले अपना जो मुख्य सबसे जो प्रोसेस था जिसको हम लोग कह रहे थे श्वसन होगा यहाँ पे, तो बोला बहुत सिंपल है, लिख देते हैं बहुत श्वसन होगा। अब श्वसन से अपने को पता है कि यार देखो उससे CO2 निकलती है, कार्बन डाइऑक्साइड मेजर एक तो, और साथ साथ में थोड़ा पानी भी निकलता है। तो अपन एक लिखते हैं पहले, चलो मान लो कि मान लो यहाँ पर हमें निकल रहा है दोस्तों CO2 gas निकली यहाँ पर, और साथ ही साथ में अपने को यहाँ पर जो है पानी भी बनता है, तो अपन लिख देते हैं कि H2O। अब देखो दोस्तों क्या होगा कि यार एक तो क्या है कि ये दोनों चीज़ें हमें चाहिए होती है एक प्रोसेस में जिसको हम लोग बोलते हैं प्रकाश संश्लेषण। प्रकाश संश्लेषण में कार्बन डाइऑक्साइड भी चाहिए अपने को और अपने को H2O भी चाहिए, तो अपन लिख देते हैं जोड़ करके यहाँ पर ये इस तरह से। अब प्रकाश संश्लेषण जब हो गया तो उससे क्या होगा कि ये जो ऑक्सीजन है ये वापस चली जाएगी वायुमंडल में, या एक और चीज़ अपन ने देखी थी कि इसकी सहायता से जो शरीर है पादपों का वो क्या करता है दोस्तों, ऑर्गेनिक कंपाउंड बना लेता है, या जिसको हम लोग कह रहे हैं कार्बोहाइड्रेट्स। और दोस्तों ये जो कार्बोहाइड्रेट्स हैं ये हम उन पेड़ पौधों को खा लेते हैं, तो ये फिर से श्वसन प्रक्रिया होगी, फिर से ये आगे का जो है हमारा प्रोसेस जो है चलता रहेगा। दोस्तों ये तो अब मेन जो किताब वगैरह में बनाया हुआ होता है, लेकिन इसके अलावा अपन थोड़ा सा और बता सकते हैं कि मान लीजिए कि ये जो वायुमंडल की CO2 है, ये जो ऑक्सीजन है सॉरी, ये श्वसन तक आई, ये जीवों का हिस्सा बन गई, और जीवों का अंग बनने के बाद दोस्तों ये वापस से अपघटन के माध्यम से हो सकता है कि ये वायुमंडल में पहुंचे। हालांकि ये प्रोसेस इतना ज़्यादा फेमस नहीं है, लेकिन हम लोग इसको बता तो सकते ही हैं कि जीवों के अपघटन से भी तो हो सकता है कि जो है ऑक्सीजन वापस से पुनः वायुमंडल में पहुंच जाए। और ये वाला मेरी तरफ से एक और छोटा सा एडिशन है, हम यहाँ पर लिख देते हैं कि यार भैया देखो ये चीज़ ना हाइड्रोकार्बन के साथ भी होती है, कि हाइड्रोकार्बन है मान लो, तो हाइड्रोकार्बन को हम क्या करते हैं दोस्तों, जब दहन करते हैं इसका, तो हम यहाँ लिखते हैं कि भैया हम क्या करेंगे, इसका दहन कर रहे हैं, जला रहे हैं इसको। तो दहन से दोस्तों यहाँ पर हमारे पास आती है कार्बन डाइऑक्साइड फिर से, और ये कार्बन डाइऑक्साइड को जब हम वापस देखें ये कहाँ जाएगी, तो दोस्तों ये प्रकाश संश्लेषण के माध्यम से होते हुए ही इस पूरे चक्र में वापस आ जाएगी। तो इस तरह से हमारा जो है ऑक्सीजन चक्र छोटा सा पूरा होता है। मुझे उम्मीद है आपको वीडियो तो पसंद आया है, जैसा लगा कमेंट्स में लिखिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। मिलता हूँ मैं आपसे और वीडियोस में।